Hello learners, welcome to चलता। अगर आपने भी 2020 में या फिर 2021 में इंटरमीडिएट यानी कि ट्वेल्थ या फिर कोई इक्विवेलेंट कोर्स पास किया है तो आपको JEE Advanced 2022 में एक बार और मौका मिलेगा एग्जामिनेशन देने का। तो चलिए हम इस ये नोटिस जारी की गई जिसमें 14 दिसंबर 2021 को ज्वाइंट admission बोर्ड की जो है मीटिंग हुई, उसमें डिसीजन लिया गया कि वन टाइम मेजर के तौर पे 2020 और 2021 में जिन्होंने ट्वेल्थ अपीयर किया और उन्होंने जो है JEE Advanced 2021 का फॉर्म फिल किया था, तो उनको जो है एक और एक्स्ट्रा चांस जो है मिल देने की यहाँ पे नोटिस जारी की गई। तो इसको हम पीपीटी के जरिए समझते हैं। तो पहली condition, candidates who appeared in class twelfth और equivalent examination for the first time in 2020 और 2021 and successfully registered for JEE Advanced 2021 but were absent in both the paper I paper one and paper two of JEE Advanced 2021। यानी कि अगर आपने ट्वेल्थ जो है 2020 या 2021 में कंप्लीट किया और उसके बाद आपने JEE Advanced 2021 में रजिस्टर किया, लेकिन आप जो है दोनों ही पेपर में यानी कि JEE Advanced 2021 के दोनों ही पेपर, पेपर वन और पेपर टू जो होते हैं उसमें आप अपीयर नहीं हुए, एब्सेंट थे, तो इन छात्रों को जो है दोबारा से सीधे डायरेक्टली अपीयर होने का मौका मिलेगा JEE Advanced 2022 में। क्लियर कि आपने 2020-21 में ट्वेल्थ पास कर लिया, JEE Advanced 2021 के लिए आपने फॉर्म भर दिया, लेकिन जो है आप दोनों ही पेपर यानी पेपर वन और पेपर टू में आप अपीयर नहीं हुए, तो आपको जो है JEE Advanced 2021 में डायरेक्टली अपीयर होना पड़ेगा। हाँ, लेकिन आपको जो है इसके लिए सक्सेसफुली रजिस्टर करना पड़ेगा। JEE Advanced 2022 का जब फॉर्म आएगा ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना होगा और आपको रजिस्ट्रेशन फी भी पे करनी पड़ेगी। और एक चीज़ यहाँ पे और बताई गई है कि these candidate would be considered in addition to and not as part of the total number of candidate who would qualify from JEE Main 2022 for appearing JEE Advance 2022। तो जैसा कि आपको पता है कि पहले स्टूडेंट्स को जेईई मेन का एग्जामिनेशन देना होता है, वहाँ से ढाई लाख जो टॉप स्टूडेंट्स होते हैं उनको JEE Advanced देने का मौका मिलता है। तो ये जो छात्र हैं यानी जो जो जिनको एक्स्ट्रा चांस मिल रहा है वन टाइम मेजर के तौर पर, ये उन कैंडिडेट्स के अलावा होंगे, यानी ढाई लाख के अलावा ये कैंडिडेट्स होंगे और इसमें फिर फाइट चलेगी iit में सीट्स की लेने की। तो अगर आपने 2020-21 में ट्वेल्थ किया और आपने जो है JEE Advanced 2021 के लिए क्वालिफाई हो गए थे, आपने फॉर्म भरा, लेकिन आप पेपर वन और पेपर टू नहीं दे पाए जो है किसी वजह से, तो फिर आप जो है सीधे JEE Advanced 2022 में अपीयर हो सकते हैं। वहीं पे अगर आप जो है ट्वेल्थ 2020 में आपने कर लिया था, candidate who appear in class twelfth और equivalent examination in 2020 for the first time and are also eligible to appear in JEE Advanced 2022 provided they satisfy the following two criteria. यानी कि आपको अगर दो क्राइटेरिया फुलफिल करते हैं और आपने 2020 जो है इंटर जो है आपने 2020 में इंटरमीडिएट क्वालिफाई किया था, तो आप JEE Advanced 2022 में अपीयर हो सकते हैं। पहला, the candidate should have appeared only once for JEE Advance either in the year 2020 और 2021। यानी कि आपने 2020 में तो इंटरमीडिएट कर लिया, लेकिन आपने सिर्फ एक ही बार JEE Advanced का फॉर्म भरा, चाहे 2020 में चाहे 2021 में, या फिर have not at all appeared in any paper in both JEE Advanced 2020 and JEE Advanced यानी कि फॉर्म तो भरा लेकिन आपने अपीयर ही नहीं हुए दोनों पेपर में, तो फिर आप जो है जेईई मेन का दोबारा फॉर्म भर के आप जो है अपीयर हो सकते हैं JEE Advanced 2022 में। These candidate should appear should have appeared in JEE Main 2022 and meet the cut off score of the top 2,50,000 successful candidate including all categories for qualifying JEE Advanced 2022 in their respective category. तो यहाँ पे लेकिन इनको यह चीज़ कंडीशन फुलफिल करनी पड़ेगी कि इनको जेईई मेन 2022 देना पड़ेगा, उसको क्वालिफाई करना पड़ेगा और उसके बाद वो ढाई लाख कैटेगरी में आते हैं, अपने रजिस्टर्ड कैटेगरी में आते हैं, तो फिर वो JEE Advanced 2022 में अपीयर हो सकते हैं। तो यहाँ पे क्या है कि 2020 में आपने कोई एक ही अटैम्प्ट दिया, एक अटैम्प्ट नहीं दिया, तो यहाँ पे जो है दूसरा अटैम्प्ट आपको देने को मौका मिल रहा है 2022 में। वैसे उनको क्या होता है कि 2020 में दे सकते थे और 2021 में ही दे सकते थे, लेकिन यहाँ पे 2022 में भी उनको अपीयर होने का मौका मिला। लेकिन कंडीशन ये है कि आपने 2020 या 21 में से किसी एक ही बार पेपर दिया था या फिर जिस भी बार दिया था तो दोनों में अपीयर नहीं हुए। एडवांस 2021 में या 20 में आप अपीयर ही नहीं हुए किसी दोनों पेपर में, तो फिर आप जो यहाँ पे अपीयर हो सकते हैं। तो होप आपके डाउट क्लियर होंगे। Wish you all the best, keep watching.